हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 9.5 का डिफरेंशियल इक्वेशन का क्वेश्चन नंबर 9 देखते हैं क्या है। हमें एक गिवन इक्वेशन है, इसको होमोजीनियस चेक करना है और इसका सॉल्यूशन फाइंड आउट करना है। क्या है हमारे पास equation, y d x plus x log of y by x d y minus two x d y equal to zero. अब इसके अंदर क्या करेंगे, ध्यान से देखो, पहले इक्वेशन लिख लो, y d x plus में x log of y by x d y minus में two x d y is equal to zero, ये दे रखा है हमें। अब यहां पे देखो y d x, d x वाली टर्म को एक तरफ ले जाओ, विदाउट एक्स वाली, विदाउट डी एक्स वाली टर्म को एक तरफ रखो। इसको हम राइट साइड ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, ये y dx इधर गया तो माइनस का y dx। इस टर्म और इस टर्म में से देखो x भी कॉमन आ रहा है और dy भी कॉमन आ रहा है, तो यहां पे हम ले लेते हैं माइनस का x dy common ले लिया भाई, तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास, ये माइनस का x dy common लिया तो यहाँ पे माइनस का टू क्या हो जाएगा, प्लस का टू बन जाएगा। ये टर्म माइनस की हो जाएगी, माइनस का log of y by x बचेगा। ध्यान से देखो, माइनस का x dy common ले लिया तो क्या बचा मेरे पास, यहां तो प्लस का टू हो गया, माइनस का x dy गया तो प्लस का टू, यहां पे क्या बचेगा, माइनस का log of y by x। Clear बात है। अब हमें dy by D x चाहिए, यहां पे देख लो ये dy है, माइनस से minus cancel, dy by d x is equal to यहाँ पे क्या है y, ये x नीचे चला जाएगा, y by x into में two minus log of y by x। ये टर्म बन गई या नहीं बन गई, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, क्लियर है, ओके। अब इससे आगे देखते हैं। अब यहां पे देखो ये y by x की फॉर्म में आ गया, इसको और फर्दर लिखना चाहें तो ऐसे लिख लेंगे dy by d x equal to y by x upon में two minus log of y by x, लिख सकता हूं ना ऐसे, ये x यहां पे मल्टीप्लाई में ही माना जाएगा। y by x की फॉर्म में आ गया तो क्या आ गया, this is homogeneous, homogeneous equation. अब यहां पे क्या करना है हमें, पुट, क्या पुट करते हैं, y is equal to v x, differentiation कर लो y का, dy by d x is equal to v as it is, x का हो जाएगा वन प्लस में x as it is, v का हो जाएगा dv by d x। और यहां पे v की वैल्यू अगर मैं निकाल लूं तो क्या हो गई, y by x हो गई। बात आई समझ में, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं। इसको हम क्या करेंगे, इक्वेशन नंबर फर्स्ट के अंदर पुट कर लेते हैं। dy by D x की वैल्यू क्या आई है, v plus x dv by d x equal to y by x की जगह क्या पुट करेंगे, v upon में टू माइनस log v। कोई प्रॉब्लम नहीं है, v को ले जाओ right side, x dv by d x Is equal to v by two minus log v, v को राइट साइड लेके गए, माइनस का v upon में वन। इसको सिंप्लीफाई कर लो, यहाँ पे क्या आ गया मेरे पास, x d v by d x equal to LCM कितना आ गया, two minus log v, two minus log v से कट गया v minus में, v की इससे मल्टीप्लाई होगी तो माइनस का टू we और माइनस we की इससे हो जाएगी तो प्लस का v log v हो गया। हो गया या नहीं हो गया, ध्यान से देख लो बस, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब इसको सिंप्लीफाई कर लो थोड़ा और, x d v by d x equal to बच्चों माइनस के टू we में से v गया माइनस का v plus में v log v upon में टू माइनस log v, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। ऊपर से क्या कॉमन नजर आ रहा है आपको, v common नजर आ रहा है, तो v common ले लेते हैं, x d v by d x equal to ऊपर से v common लिया तो यहां पे क्या बच गया, माइनस का वन प्लस log v और अपॉन में टू माइनस log v। V वाली टर्म को एक तरफ करो, विदाउट v वाली टर्म को एक तरफ, इसको ऊपर लेके जाएंगे तो क्या हो गया, two minus log v upon में v into, इसको क्या लिख सकता हूं मैं, log v minus one लिख सकता हूं या नहीं, माइनस वन को पीछे लिख दिया, log v को आगे लिख दिया। इसका integration with respect to v, dx इस तरफ जाएगा और x नीचे आएगा तो dx by x हो गया। ये टर्म आ गई, यहां तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, समझ में आ गया होगा अच्छे से। अब इसको हमें इंटीग्रेट करना है, अब इसको इंटीग्रेट करने के लिए हमें नेक्स्ट पेज पे जाना पड़ेगा, तो नेक्स्ट पेज पे देखते हैं इसको। तो ये आ गया भाई नेक्स्ट पेज पे two minus log v upon log v minus one into में dv by we लिख लिया is equal to integration d x by x हो गया। ये आ गया मेरे पास। इसको अब हमें इंटीग्रेट करना है बच्चों, इसको ध्यान से इंटीग्रेट करेंगे, देखो कैसे करेंगे। ये हमारे पास क्या है, two minus log v upon में log v minus one into d v by v. इसको रखो सेपरेट, यहां पे देखो कैसे करेंगे, इसको लिखने का तरीका ध्यान से देखो। इस टाइप के क्वेश्चन हम प्रीवियस भी करते आए हैं। यहां पे अगर x होता two minus x upon x minus one होता तो हम इसको अलग कैसे बना के लिखते हैं वो देखो एक बार। यहां पे क्या होता है, जो डिनोमिनेटर होता है ना, one by log v minus one कर लो और माइनस में क्या कर दिया वन और इंटू में dv by we. इसका मतलब ये है, कैसे है, इसको एलसीएम लेके सिंप्लीफाई करके देखो बच्चों, one by log v minus one और माइनस वन अपॉन वन, इसको सिंप्लीफाई करो। देखो एलसीएम क्या आ गया, log v minus one, log v minus one से एक कट गया तो यहाँ पे वन आ गया, वन से इसको डिवाइड करेंगे, इसकी इससे मल्टीप्लाई हो जाएगी, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा मेरा माइनस का log v और माइनस वन और माइनस वन क्या हो गया प्लस का वन, और वन और वन क्या हो गया two minus log v upon में log v minus one, यही तो आ गया वापस। तो इसको हम इस तरीके से सेपरेट कर सकते हैं, बहुत सारे क्वेश्चन में करके देखा है हमने ऐसे, तो इसको हम डायरेक्टली ऐसे कन्वर्ट कर सकते हैं, is equal to integration d x by x.
ठीक है, अब इसको सिंप्लीफाई कर लो, कैसे इंटीग्रेशन करेंगे इसको वो देखो ध्यान से। अब यहाँ पे हमारे पास क्या है, one by log v minus one और minus one d v by v is equal to log x और डी एक्स बाई एक्स दे रखा है। यहां पे हमें इसको क्या करना पड़ेगा, पुट करना पड़ेगा। पुट करेंगे तो क्या आ जाएगा, put log v minus one is equal to t. यहां पे देखो मेरे पास क्या आ गया, log v है, इसका क्या हो गया वन बाय we और माइनस वन का जीरो हो जाएगा तो into d v is equal to किसके आ गया, डी टी के। ये आ गया या नहीं आ गया? तो क्या बन गया हमारे पास यहाँ पे integration one by log v minus one को टी पुट किया तो one by t minus one into d v by v किसके इक्वल हो गया, डी टी के, is equal to integration d x by x. अब देखो यहाँ पे वन बाई टी का करेंगे तो क्या हो गया, log of t, minus one का करेंगे minus t is equal to d x by x का क्या हो जाएगा, log x और प्लस में log c ले लेते हैं इसको। ठीक है, अब यहां पे देखो जो NCERT ने आंसर निकाल रखा है ना बच्चों, वो क्या कर रखा है, log c के साथ में यहां पे प्लस वन भी ये सारा कांस्टेंट एज्यूम कर रखा है, प्लस वन अपने पास से मान रखा है उन्होंने कि इस क्वेश्चन में प्लस वन भी होगा, तो हमें लगाना पड़ेगा, अदरवाइज इसका आंसर थोड़ा सा डिफरेंट आएगा ना लगाओगे तो। अब ये कैसे पता चले कि सर वन लगेगा, भाई आप ना लगाओगे ना तब आंसर निकालोगे वो भी आपका ठीक माना जाएगा, बट NCERT से मैच करना है तो आपको वन ऐड करना पड़ेगा, क्योंकि ये वन तो कांस्टेंट है, कांस्टेंट में कांस्टेंट ऐड किया टर्म तो पूरी कांस्टेंट ही रहेगी। ठीक है, अब देखो यहाँ पे log t minus t is equal to log x plus log c equal plus में वन, तो यहाँ पे t की वैल्यू क्या थी, log v minus one, put कर दो log of, यहाँ पे क्या आ जाएगा log v minus one और माइनस में t की जगह क्या आ जाएगा log v minus one is equal to, ये क्या हो जाएगा log x plus log c log of c x और प्लस में वन हो गया। अब v की वैल्यू भी पुट करनी है, v is equal to क्या था y by x, तो यहां पे क्या हो जाएगा log of mod log y by x minus one minus में log of y by x minus one is equal to log c x और प्लस में वन हो गया। अगर आपको ये वन कंफ्यूज कर रहा है कि वन क्यों ऐड हुआ तो उसको एक काम करते हैं, हम यहां से इसको छोड़ के चलते हैं, अभी हटा दिया हमने, बट आपको क्या करना पड़ेगा, ये log सी एक्स है ना, इसको ऐसे की ऐसे रखना पड़ेगा अभी, log x plus log c, और यहां पे भी क्या आ जाएगा log x plus log c। ठीक है, ऐसे करके देखते हैं इस क्वेश्चन को। अब ध्यान से देखो, इसमें नेक्स्ट पेज पे चलते हैं, थोड़ा सा और क्वेश्चन है ये, ये टर्म आ गई थी हमारे पास। अब देखो इसमें क्या करना है, log of mod log y by x minus one, इसको ले जाओ राइट साइड, तो क्या हो गया log x plus में log c और ये माइनस वन इस तरफ जाएगा प्लस वन, और ये इस तरफ जाएगा तो प्लस का log of y by x हो जाएगा भाई, ठीक है। अब यहां पे देखो मेरे पास क्या आ गया, log of mod log y by x minus one equal to, ये हो गया log x plus में log c plus one, ये सारा क्या है बच्चों कांस्टेंट, तो इसको मैं log c ही लिखूंगा, और प्लस में log of y by x, सारे के सारे log plus में है तो मल्टीप्लाई हो जाएंगे, कैसे, log of mod log y by x minus one equal to log m plus n का लगाएंगे तो यहां पे क्या हो जाएगा log of x c और प्लस में log of y by x, फिर यहां पे लगेगा तो क्या हो गया log of mod log y by x minus one equal to log m plus log n, log m into n होता है log of x c into y by x, x से x कट गया, log से log कट गया, तो क्या आ गया log of y by x minus one is equal to c y. ये आंसर हो गया हमारे पास। समझ में आ गया, क्लियर है, यही आंसर होगा शायद NCERT में, देख लेना एक बार, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। बाकी वहां पे भी अगर वन लेके चलेंगे फिर वो वन प्लस वन टू होके कांस्टेंट हो जाएगा, रखना कांस्टेंट ही है, उसको बिना वन ऐड किए भी हम कर सकते हैं, ठीक है। आंसर सेम ही आ रहा है। कोई दिक्कत हो आप मुझसे पूछ सकते हैं, अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर जरूर कीजिए। Thank you students for watching Nexa Classes video.